हेलो दोस्त, गुड मॉर्निंग। देखिए, आज मैं फिर आपको कुछ नया दृश्य दिखलाना चाहता हूँ। देख लीजिए, ये आलू का खेत है, ये आलू का खेत है। बहुत नज़दीक से आप इसको देख लें, ये आलू है। इसी तरह से आलू की रोपाई होती है। और इधर सरसों, ये सरसों है, सरसों का खेत आप देख लीजिए। ये सरसों का फूल, ये भी देखिए, ये सरसों का। आपको देखने से पता चलेगा कि भारी मात्रा में सरसों का पौधा लगा हुआ है और पूरी तरह से फूल इसका पीला देखने को मिलेगा आपको। देखिए, और ये आलू का खेत है। आलू के खेत में ही मूली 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 भी रोपा गया है। आप देखेंगे, मैं आपको दिखलाऊंगा, आप मूली देखेंगे। मूली, ये मूली है, ये मूली है, देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये मूली है, ताज़ा है एकदम। आप इसको चाहें तो तोड़ करके खा सकते हैं। ये मूली है, इसी में इसकी रोपाई होती है मूली की भी। आप देख लीजिए, पूरा खेत है और इसमें आलू रोपा गया है। आलू की बुआई जो किसान होते हैं वो करते हैं इस मौसम में। और ये सरसों है, एक महीने के बाद इसका सरसों जो है वो निकलेगा। फ़िलहाल अभी फूल है, आप देख सकते हैं। आगे मैं आपको दिखलाऊंगा। बांस का भी पौधा है, दिखलाऊंगा। हाँ तो देखिए, ये बांस है। ये शहर में देखने को कम मिलेगा, ये ग्रामीण क्षेत्र में ज़्यादा पाया जाता है। हमारे यहाँ देखिए इस तरह का बांस है, ये बांस है, भारी मात्रा में बांस है, आप देख सकते हैं। यह बहुत ऊपर तक गया है और आप इसको काट भी लेंगे तो इसको निकालना बड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि वो बहुत कंजेस्टेड है। लेकिन बाहर बाहर लोग काट लेते हैं, जिसको काम होता है इसका वो इसको काटेंगे। मैं आपको दिखलाऊँ ये बांस, बांस का पौधा दूर से देखिए।
ये देखिए, ये बाँस का पौधा है, कितना ऊँचा है। ये बाँस का पौधा है। ये शहर क्षेत्र में नहीं मिलेगा, शहर में मिलेगा लेकिन वो ग्रामीण क्षेत्र में ज़्यादा पाया जाता है। लेकिन मैं आपको दिखला दूँ, ये बाँस काफ़ी मजबूत है। इसकी कीमत शहरों में सौ सौ रुपये एक एक की होगी। देखिए, ये बाँस है। चलिए अब बाँस तो आपने देख लिया। ये देखिए, ये आम का वृक्ष है, कितना सुंदर, लेकिन पुराना है। लगभग पचास वर्षों से मैं इसे देख रहा हूँ, लगभग सत्तर से ऊपर का है। और ये पानी जा रहा है, ये आप देखिए, ये पाइप है। किसान लोग अपने खेत में इसी पाइप के माध्यम से पानी ले जाते हैं। आप इसको देख सकते हैं, ये दूर तक जाएगा। आगे आपको और कुछ दिखलाऊंगा। देखिए, ये गन्ना है, ईख जिसको हम लोग कहते हैं। ईख भारी मात्रा में लगाया हुआ है। ये दूसरे क्षेत्र का है। मैंने कल आपको जो दिखलाया था वो दूसरा क्षेत्र था, ये दूसरा क्षेत्र है। मैं दूसरे जगह पर हूँ अभी, लेकिन अपने गांव में ही हूँ। देख सकते हैं आप, सरसों भारी मात्रा में है। और दूर दूर में देखेंगे आप, जूम करके दिखलाता हूँ आपको, दूर में कुछ बड़े बड़े पौधे दिख रहे हैं, वो ईख के पौधे हैं। आप देख सकते हैं भारी मात्रा में ईख लगाई गई है इस वर्ष हमारे गांव में। ऐसे होता नहीं है, बहुत कम लोग लगाते थे, चूँकि जानवर जो होते हैं, जिसको नीलगाय हम लोग कहते हैं, वो काफ़ी नुकसान पहुंचाती है इन फसलों को, तो लोग कम लगाते हैं। लेकिन इस बार लोगों ने लगाया है, आप देख सकते हैं। सरसों ज़्यादा है इस बार, गेहूं भी है। आप देखिए, ये गेहूं का फसल है, ये गेहूं की खेत है। छोटे छोटे पौधे आपको हरे हरे गेहूं के दिख जाएंगे। ये गेहूं है, इसमें जब पानी पड़ेगा, पानी जब इसकी, इसका पटवन जिसको कहते हैं, इसको पटाया जाएगा, जब सिंचाई जब इसकी होगी तो ये कुछ बढ़ेंगे और आपको हरे हरे दिखाई देंगे। फ़िलहाल ज़्यादा हरा नहीं दिख रहा है अभी, वो दिखेगा एक समय पर। अभी तो दस बारह दिन या मुश्किल से मुश्किल पंद्रह दिन हुए होंगे इसके लगाए हुए, इसलिए वो उतना हरा नहीं दिख रहा। बाद बाकी आप देख सकते हैं दूर दूर तक सिर्फ सरसों ही सरसों है, सिर्फ सरसों ही सरसों है। ये गांव है हमारा, बड़ा अच्छा गांव है। बहुत ज़्यादा पौधा था पहले, लेकिन अब वो लोग अपने आम का जो वृक्ष था उसको कटवा दिए, नष्ट कर दिए, जिसके चलते वो नहीं है। लेकिन अब आप देखेंगे ये सरसों है। मैं सरसों के बीच से जा रहा हूँ। ये पगडंडी है, इसको लोग पार करके जाएंगे। ये रास्ता बना हुआ है बीच से, इसको लोग देखिए। ये पेड़ है, बहुत पुराना वृक्ष है, हम लोग इसको बहुत पहले से देखते आ रहे हैं। ये पुराना वृक्ष है। चलिए आगे दिखाते हैं आपको। ये देखिए दृश्य, कितना अच्छा दृश्य है, मनोरम दृश्य जिसको कहते हैं। आप आएँगे कुछ देर के लिए, कुछ क्षण के लिए, या पेड़ के नीचे आप बैठेंगे तो बहुत ही सुकून और शांति महसूस करेंगे। क्योंकि वो शोर शराबे से दूर है, इसलिए आपको शांति महसूस होगा। आप देख सकते हैं बहुत खेत है। और आगे आपको ले चलता हूँ मैं, आगे और दिखलाता हूँ, थोड़ा सा इंतज़ार करें। अब देखिए, जिसका मैं जिक्र कर रहा था कि जो गेहूँ है, जो जिसकी बुआई की गई है, वो लगभग पंद्रह दिन के बाद इसमें पानी देना पड़ता है। पंद्रह उन्नीस दिन का इसका ड्यूरेशन होता है। तो देखिए इसमें पानी दी गई है और इसको पटाया जा रहा है। और उसी पाइप के माध्यम से देखिए, पाइप आपको दिख रहा है, मैं जूम करके दिखलाता हूँ।